नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका Acharya Dev. हम बात कर रहे हैं मेहनत करने की राशि, मेहनत करने का लगन, जो मेहनत के लिए जाने जाते हैं। कोई क्या कर रहा है महत्वपूर्ण नहीं है, आप क्या कर रहे हैं ज़्यादा महत्वपूर्ण है। परिवार के पोषण की राशि, जिम्मेदारी के साथ चलने वाली राशि, नाम है वृषभ राशि। कृतिका रोहिणी और मृगशिरा नक्षत्र का प्रभाव लेकर चलते हैं तो आप लोग सीधे हैं, सरल हैं, बैल की तरह मेहनत करना जानते हैं, लेकिन बैल की तरह लात भी मारना जानते हैं, सींग भी मारना जानते हैं। मान सम्मान के साथ समझौता नहीं कर सकते, घास की रोटी खा लेंगे, लेकिन ऐसे नहीं है कि आप बेवजह अपमान करके खिलाओ तो नहीं खाएंगे, लेकिन सीधे हैं, सरल हैं, परिवार के पोषण के लिए कृत संकल्प हैं। तो आपके लिए नवंबर का माह कैसा जाएगा, क्या क्या उपलब्धियां हैं और कहाँ कहाँ रखनी होगी सावधानियां। तो चर्चा आरंभ करें मित्र, उससे पहले विनम्र अनुरोध है आपसे कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें आप सपोर्ट करें, इसलिए कि हम बातें ज्योतिष के मूलभूत सिद्धांतों के साथ लेके चल रहे हैं, जिनका नाम है नक्षत्र। नक्षत्र क्या है? ज्योतिष के आधार स्तंभ है। ज्योतिष को वेद का नेत्र कहा गया है, लेकिन ज्योतिष का नेत्र कौन है? नक्षत्र है। तो जब आप हमें सपोर्ट करेंगे तो अधिकांश ज्योतिषी नक्षत्र तक आके बात करेंगे और यह ज्योतिष के लिए सर्वश्रेष्ठ समय होगा, इसलिए आप सपोर्ट करिए। तो कृतिका रोहिणी मृगशिरा का प्रभाव लेके आप लोग चल रहे हैं। हम चर्चा करेंगे सेहत आपकी कैसी रहेगी। तो सेहत के दृष्टिकोण से समय अच्छा है, प्रेम मिलेगा। 6 नवंबर के बाद आपको प्रेम मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, यत्र तत्र सर्वत्र प्रेम मिलेगा। आ, यहाँ पे आपके जो शुक्र महाराज हैं, सॉरी 3 नवंबर से, 6 नहीं 3 नवंबर से कन्या में प्रवेश कर रहे हैं। कन्या में जाते ही नीच के नहीं होते, कन्या में जाते ही बिल्कुल नीच के नहीं होंगे। उत्तर फाल्गुनी चित्रा में नीचता नहीं रहती, हस्त नक्षत्र में नीचता आती है। तो प्रेम के घर में कहाँ है? प्रेम के घर में है, तो थोड़ा सावधानी बरतिएगा, ठीक है ना, थोड़ी सी सावधानी बरतिएगा। इसलिए सावधानी बरतिएगा कि प्रेम के घर में नीचता आ रही है, संतान के घर में नीचता आ रही है, पेट में थोड़ी सी परेशानी आ रही है, ईष्ट से कनेक्टिविटी में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। और इस संसार में जिसके ऊपर ईष्ट की कृपा है ना, कोई रोक नहीं सकता मित्र, फिर सब कुछ उसी का है। तो यहाँ पे ईष्ट से कनेक्टिविटी बना के रखेगा। चंद्रमा के नक्षत्र में ये जाके नीच के हो रहे हैं, तो यहाँ पे परेशानी क्या आती है कि आप जिन चीज़ों को नहीं सुनना चाहते वो सुनना पड़ता है, ठीक है ना। आप अब गए हैं किसी को सुनाने, अगला आदमी आपको सुना दिया, आपकी एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगी। तो शुक्र के लिए उपाय करते रहो। ओम द्राम द्रीम द्रौम सा शुक्राय नमः। गाय को एक मीठी रोटी 1 तारीख से देना शुरू कर दीजिए, 1 नवंबर से ही गुड़ रोटी खिलाते रहिए, कोई नीच का नहीं होगा। आपका नेटवर्क कमज़ोर हो रहा है, वाईफाई लगवा लीजिए। वाईफाई लगवाने के बाद नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम आएगी क्या? नहीं, स्पीड आपकी अपलोड होगा, डाउनलोड होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बस इस चीज़ को करिएगा।
पर डे कैसे रहते हैं कोई मतलब नहीं है। फ्राइडे के दिन थोड़ा सा अपना मेंटेनेंस रखिए, थोड़ा सा आ, इस परफ्यूम वगैरह यूज़ करिए, थोड़े इत्र वगैरह लगाते रहिए, चीज़ें अच्छी रहेंगी। फ्राइडे के दिन थोड़ा इस पे जो है ना इत्र वगैरह लगाया करो, ओम द्राम द्रीम द्रोम शाह शुक्राय नमः, और लगा के थोड़ा रगड़ा करिए, चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, ठीक है ना। बुध महाराज जो आपके प्रेम के स्वामी हैं, ऐसे बुध महाराज आपकी कुंडली में जा रहे हैं सप्तम भाव में, तो प्रेम विवाह का योग बनेगा, बढ़िया है। प्रेम के लिए बढ़िया माह है, तो प्रेम में सफलता मिलेगी, थंबनेल लगाया जा सकता है, प्रेम में मिलेगी पूर्ण सफलता। यहाँ पे आपका प्रेमी आपसे कहेगा कि भाई अब हम विवाह की परिणति में जाना चाहिए, लुका छिपी का गेम बहुत हो गया। तो प्रेम को अगर आप विवाह में ले जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली यह एक अवसर है जहाँ पे आपके घर वाले भी आपकी बात मान लेंगे, बोलेंगे ठीक है यार कर लो, बहुत दिन हो गया तुम लोग लुका छुपी करते हुए। तो बुध महाराज आपकी कुंडली में द्वितीय भाव के कारकत्व को लेकर चलते हैं और पंचम भाव का मतलब धन, तो व्यापार के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा, व्यापार आपका अच्छा चलेगा, व्यापार में धन की प्राप्ति हो रही है, बेहतर है। 16 नवंबर को सप्तमेश सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे, यहाँ से आपकी व्यापार में गति पकड़ेगी। दाम्पत्य जीवन में जो छोटी छोटी परेशानी आ रही थी वो परेशानी खत्म हो जाएगी। आप बहुत दिन से दूर हैं जीवन साथी के साथ, जीवन साथी से नहीं मिल पा रहे तो, तो दीपावली पे अवसर है, आप जीवन साथी के साथ दीपावली मनाइए, अवसर मिल रहा है। यहाँ पे ग्रह आपके सपोर्ट कर रहे हैं। तो आ, मंगल महाराज यहाँ से पूरे दिसंबर तक आपको बेहतर परिणाम दे रहे हैं। व्यापार में गति होगी, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, जीवन साथी से लाभ होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो किसी तरह की कोई दिक्कत परेशानी यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। तो मंगल भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं। सूर्य नारायण 17 नवंबर तक नीच राशि में हैं और उसके बाद चले जाएंगे वृश्चिक में। नीच राशि में होना नीच का होना दोनों में फर्क है। तो 6 नवंबर को सूर्यदेव नीचता का परित्याग कर देंगे, ठीक है ना, नीचता का परित्याग कर देंगे। तो 6 नवंबर तक घर में जो तनाव है 6 नवंबर के बाद खत्म हो जाएगा। मांगलिक चीज़ें आपके जीवन में आ रही हैं। माँ का स्वामी, सुख का स्वामी अपने से चतुर्थ सुख के घर में जाने वाला है तो सुख मिलेगा जी। और दोनों माताओं के बीच सामंजस्य अच्छा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप पुरुष हैं तो आपको ज़्यादा नहीं चाहिए। मैंने जो रियलाइज़ किया है भाई, आपकी माँ और आपके बच्चों की माँ अगर शांति से दोनों लोग घर में रहें तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। यहाँ पे रहते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो बेहतर समय सूर्य नारायण भी दे रहे हैं। आपके जीवन साथी इस समय गतिमान होगा, जीवन साथी विकास के पथ पे अग्रसर होगा। हम्म, शनि महाराज आपके जीवन में मार्गी हो रहे हैं 4 नवंबर को। शनिदेव का मार्गी होना योगप्रद है। किसी भी मामले में आप देखेंगे शनि अत्यंत श्रेष्ठ फल देने वाले हैं। तो मेष राशि वृषभ राशि और मिथुन राशि, इन तीनों के लिए शनि भाग्योदय कराने वाले हैं। अब नहीं तो कब? देखो भाई, भाग्य का स्वामी कर्म भाव में मार्गी हो रहा है, शनि के धनिष्ठा नक्षत्र में फिर चलेगा वो राहु के शतभिषा नक्षत्र में। आप राहु के शतभिषा नक्षत्र को देखें तो शतभिषा नक्षत्र कर्मा भाव में ही चलता है। तो अब नहीं तो कब? श्रेष्ठ अवसर है दोस्त, मत चूको चौहान, मत चूकिए, मेहनत करिए, जितना हो सकता है एनर्जी लगा दीजिए और 2025 मार्च के पहले पहले जो कुछ प्राप्त करना है प्राप्त कर लीजिए, नहीं बाद में कठिनाई आएगी, बाद में कठिनाई आएगी। सस्य योग अब क्रिएट होने वाला है आपके जीवन में, लेकिन क्रिएट तभी होगा। देखो वर्षा होती है ना मित्र, वर्षा होने का मतलब फसल अच्छी होगी, लेकिन आपके पास खेत होना चाहिए, खेत की जुताई करना चाहिए, बीज होनी चाहिए, दवा होनी चाहिए, खाद होनी चाहिए, तब तो जाके आप फसल उगा पाओगे ना। इसीलिए पहले से तैयारी करिए। किसका? सस्य योग का। सस्य योग बनेगा, चार तरह चार तरह की चीज़ें सपोर्ट करेंगे तब जाके सस्य योग क्रिएट होगा। राहु महाराज मीन में है, बढ़िया है। तीस अक्टूबर से ये रेवती नक्षत्र में चल रहे हैं, समृद्धि का नक्षत्र। एकादश का राहु लाभ कराता है, राजनीति में लाभ, राजनीतिक लोगों से लाभ, बड़े लोगों से लाभ, भाई से लाभ, पिता से लाभ। डेफिनेटली यहाँ पे आने वाले आठ माह आपके लिए राहु महाराज बेहतरीन अवसर दे रहे हैं। मत चूको चौहान, जहां से जहां हाथ डालेंगे वहां से सफलता मिलेगी भाई। जुगाड़ तंत्र आपका सक्रिय होगा। पॉइंट क्या है? बुध को मजबूत करके रखिए। अगर बुध मजबूत रहेगा तो सब कुछ मजबूत रहेगा। बुध मतलब बुद्धि। केतु महाराज आपके कन्या राशि में और चित्रा नक्षत्र में स्टार्टिंग में चल रहे हैं। तो चित्रा मतलब मंगल का सामंजस्य बना के चलना है, चीजें आपके लिए बेहतर होंगी। इसके बाद हस्त नक्षत्र में आएंगे। माँ का प्यार रखिए ना, माता को प्रणाम करते चलिए, केतु बेहतर ही फल देंगे। एक ग्रह बचे चंद्र महाराज। तो चंद्र महाराज की गोचरी स्थिति प्रतिदिन बदलती रहती है नक्षत्र के अनुसार। तो उसको मैं आपको अगर मौका मिला आप लोग सपोर्ट करिए, जैसे मैं वृश्चिक वालों को देता हूँ या और अभी तुला और वृश्चिक पे दे रहा हूँ साप्ताहिक राशिफल, आप पे भी दे सकता हूँ, ठीक है ना। लेकिन आप लोग बताएं चाहिए क्या। तो चलिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे करते रहिए। नवंबर का मैं हम बेहतर जा रहा है, अपने बुध को और अपने शनि को मजबूत करके रखिए। यदि आपको पता है तुला लगन तुला राशि है तो अभी एक एमराल्ड पहनिए और एक नीलम पहनिए, आपको भाग्य को बदल देगा। हाँ, अगर सिर्फ यही पता है कि आपकी वृषभ राशि है, मैंने पॉइंट क्या कहा कि वृषभ लगन वृषभ राशि है तो पन्ना और नीलम पहनिए, एमराल्ड और ब्लू सफायर पहनिए। अगर आपको पता है कि आपकी कुंडली में मेष लगन है, वृषभ राशि है, पन्ना पहनते एक्सीडेंट होने शुरू हो जाएंगे, नीलम तो नहीं कराएगा। इसलिए मित्र हमारी जब बात हो रही है तो सिर्फ राशि पे नहीं, लगन स्टोन सदैव लगन पे पहने जाएंगे। देखिए राशि मतलब मन का प्रतीक है और लगन मतलब तन का प्रतीक है। धारण किसको करना है?
ये मोबाइल है ना, सिम महत्वपूर्ण है, लेकिन मोबाइल क्या है कि मोबाइल भी महत्वपूर्ण है। अब इसमें हम फाइव जी नेटवर्क चलाना चाहें, लेकिन मोबाइल ही हमारा वो वाला चल रहा है, कीपैड वाला चल रहा है, तो उसमें नहीं चल पाएगा। इस चीज़ को आपको समझना होगा, ठीक है ना। तो लगन के अनुसार रत्न सदैव धारण करिएगा। लोग राशि भी बताते हैं, ठीक है, मैं उनका विरोध नहीं करता, लेकिन लग्न पे होना चाहिए। चलिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। कोई कंफ्यूजन है तो दिए हुए नंबरों पर संपर्क करिए। हम और हमारी टीम आपकी सेवा के लिए कृत संकल्प है। राधे राधे।